नमस्कार, मैं हूं आशीष और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Lutigold cream के बारे में, जो कि दोस्तों एक एंटी फंगल मेडिसिन है। तो fungal infection को ठीक करने के लिए इस क्रीम का यूज़ की जाती है। तो इसकी कंपोजिशन क्या मिलती है, प्राइस कितना है और इसका स्ट्रेंथ क्या रहती है, इस इस क्रीम का यूज़ क्या क्या है, किन किन समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका यूज़ की जाती है। इसके अलावा दोस्तों how to apply, किस तरह से इस क्रीम को अप्लाई करना चाहिए ताकि आप लोगों को इसकी Benefit बहुत ही अच्छी मिले। इसके अलावा इसका यूज़ करने के दौरान अगर किसी पेशेंट में कुछ साइड इफेक्ट होती है, उन दौरान दोस्तों क्या क्या साइड इफेक्ट दिखाई देती है, तो ये सभी बातों को जानेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी Lutigold cream के बारे में आप लोगों को संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो मैं हूं आशीष और आप लोग देख रहे हैं Medilife youtube channel. तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये जो दवा है दोस्तों एंटी फंगल मेडिसिन है, तो स्किन में किसी भी प्रकार की fungal infection होती है उन दौरान दोस्तों इन क्रीम का यूज़ की जाती है। तो इस क्रीम का कंपोजिशन क्या मिलती है उसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। इसमें आप लोगों को एक ही मॉलिक्यूल मिलती है, वो है दोस्तों luliconazole. Luliconazole वन परसेंट मिलती है वेट बाई वेट, और ये तीस ग्राम की एक पैकेजिंग मिलती है और जिसकी प्राइस है दो सौ पचास रुपया। तो ये आप लोगों को इंडिया में किसी भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगी। तो इसके अलावा दोस्तों इसका यूज़ क्या क्या है, किन किन fungal infection को ठीक करने के लिए इस क्रीम का यूज़ की जाती है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे कि दोस्तों italic food नामक एक fungal infection है, ये मुख्यतः पैरों में दिखाई देती है। पैरों की स्किन मोटा होने के दौरान दोस्तों वो आसानी से टूट जाती है या फट जाती है, उसमें तेज़ दर्द होती है। इसके अलावा उसमें रेडनेस होना, खुजली चलना, तो ये कुछ समस्या दिखाई देती है पैरों में। उन दौरान दोस्तों इस क्रीम का यूज़ की जाती है। इसके साथ साथ दोस्तों पेशेंट की पैरों की दो अंगुली के बीच में भी दोस्तों घाव हो जाना, उसमें खुजली चलना, इसके अलावा दोस्तों वहाँ से हल्का पानी भी आती है, उन दौरान दोस्तों उन सभी कंडीशन में इसी क्रीम का यूज़ की जाती है। इसके साथ साथ जो कि इस नामक एक fungal infection है, ये मुख्यतः महिलाओं की प्राइवेट पार्ट की अगल बगल दिखाई देती है। उसमें दोस्तों रेडनेस हो जाना, उसमें हल्का जलन का महसूस होना, किसी किसी पेशेंट में तो दोस्तों दर्द भी दिखाई देती है और इसमें तेज़ खुजली चलती है, तब भी दोस्तों इस क्रीम का यूज़ की जाती है और पेशेंट में बहुत ही अच्छी Benefit भी मिलती है। इसके अलावा रिंग वॉर्म नामक एक fungal infection है, ये आपकी शरीर में किसी भी हिस्से में दिखाई दे सकती है। जहां होती है दोस्तों उसमें पर्टिकुलर एरिया में रेडनेस होना, उसमें जलन का महसूस होना, इसके अलावा खुजली चलती है तेज़, उन दौरान दोस्तों उनको भी कम करने के लिए इसी क्रीम का यूज़ की जाती है। इसके अलावा गर्मी के मौसम में पुरुष या महिलाओं जिस एरिया में पसीना ज़्यादा होती है उसमें fungal infection दिखाई दे सकती है। थाई में भी हो सकती है, आपके बगल में भी हो सकती है। बहुत सारे महिलाओं में दोस्तों चाहे पेटीकोट पहनती है उसमें भी fungal infection दिखाई देती है। उन दौरान उसी पर्टिकुलर एरिया में दोस्तों खुजली चलना, रेडनेस होना, तो ये कुछ समस्या होती है, तो उसी में भी इसी क्रीम का यूज़ की जाती है। किसी भी प्रकार की दाउत या खुजली में आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार इस्तेमाल करने से दोस्तों दोबारा आपकी शरीर में fungal infection नहीं होगी।
तो इसलिए दोस्तों इसका इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर बात कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसका यूज़ कीजिएगा। आगे में जान लेते हैं दोस्तों इस क्रीम को किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए, हाउ टू अप्लाई, किस तरह से दोस्तों इसको अप्लाई करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों आप जिस पर्टिकुलर एरिया में आपको स्किन में fungal infection होती है उसी एरिया को हल्का गुनगुना पानी से पहले साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इसका क्रीम का हल्का एक लेयर लगा दे देना चाहिए। ये दिन में आप दो बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबह एक बार नहाने के बाद, इसके अलावा रात को सोने से पहले इस्तेमाल कीजिएगा। तो आपको जैसा भी ये fungal infection है आपकी स्किन में तो वो सभी से आपको आराम मिल जाएगी। डॉक्टर साहब आपके लिए सात दिन से लेकर चौदह दिन तक इस्तेमाल करने का सलाह दे सकती है। जैसे डॉक्टर साहब आपको इस्तेमाल करने का सलाह दे उस हिसाब से इसका यूज़ कीजिएगा। इसका यूज़ करने के दौरान अगर किसी पेशेंट में कुछ साइड इफेक्ट दिखाई देती है तो क्या-क्या हो सकती है। जैसे कि दोस्तों इसका रियार्ट से कुछ साइड इफेक्ट हो सकती है। आप जिस चीज़ को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो ज़्यादा हो जाना, जैसे कि दोस्तों खुजली, रेडनेस, ये अगर साइड इफेक्ट होती है उन दौरान दोस्तों ये सारे समस्या बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो एक कुछ साइड इफेक्ट हो सकती है। इसके अलावा अनचाहे कोई भी कुछ साइड इफेक्ट दिखाई दे तो तुरंत ही इस क्रीम का इस्तेमाल करना बंद कर दीजिएगा और साथ साथ डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर कर लीजिएगा। आई होप दोस्तों आप लोगों को Lutigold cream के बारे में संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। ये सब जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ मेरे Medilife चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो दोस्तों मिलते हैं और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।